हेलो दोस्तों, आज से मैं आप सभी के लिए BSc 2nd year Botany का एक most important topic taxonomy of angiosperm start करने जा रहा हूँ, जो कि आपके Botany का फ़र्स्ट paper है और बहुत ही इंपॉर्टेंट paper है और इस paper में आप सभी स्टूडेंट को बहुत ही प्रॉब्लम होती है। तो आपके इस प्रॉब्लम को देखते हुए आज से मैं ये नई सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसमें कि हम taxonomy of angiosperm स्टार्ट करेंगे और आपके सिलेबस में जितने भी टॉपिक हैं उन सभी टॉपिक को आने वाले वीडियो में हम डिस्कस करते रहेंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यदि हम बात करें taxonomy की, तो taxonomy दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना हुआ है, टैक्सिस एंड नॉमस। तो टैक्सिस का मतलब होता है अरेंजमेंट और नॉमस का मतलब होता है लॉ और, और रूल। अर्थात taxonomy के अंतर्गत हम जो पौधे होते हैं, पौधों को कैसे डिवाइड किया गया है, कैसे उनका नामांकलेचर होता है, कैसे उन्हें क्लासीफाई किया जाता है, इन सभी के नियम के बारे में डिटेल से जानते हैं। The term taxonomy was given by A P D Candolle in 1830। तो टर्म taxonomy सबसे पहले ए पी डी कैंडोले ने 1813 में दिया था। Taxonomy शब्द उन्होंने अपने book theory elementary de la botanique, अर्थात ये एक फ्रेंच शब्द है जिसका मतलब होता है थ्योरी ऑफ एलिमेंट्री Botany. तो यदि हम taxonomy के डेफिनेशन की बात करें तो इसे हम इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं। It is a branch of botany which deal with the study of identification, nomenclature and classification of plants. अर्थात वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम किसी भी पौधे के पहचान यानी कि आइडेंटिफिकेशन, उसके नामांकलेचर यानी कि उसका कैसे हम नामकरण करते हैं और कैसे उसे वर्गीकृत करते हैं, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम किसी भी पौधों की पहचान करते हैं, उसका नामकरण करते हैं, उसको वर्गीकृत करते हैं, उसे हम taxonomy कहते हैं। यदि हम बात करें फादर ऑफ taxonomy की, तो फादर ऑफ taxonomy है कैरोलस लीनियस। वही हम बात करें इंडियन फादर ऑफ taxonomy की, तो एच संतपो। तो taxonomy से जुड़ा हुआ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म और भी है जिसे हम सिस्टमेटिक्स के नाम से जानते हैं। It include taxonomy and phylogeny. तो सिस्टमेटिक्स में taxonomy के साथ साथ फाइलोजेनी भी जुड़ा होता है। तो फाइलोजेनी के अंतर्गत हम किसी भी वर्ग के जो पौधे होते हैं उनके इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को डिस्कस करते हैं। तो इस प्रकार से हम सिस्टमेटिक के अंतर्गत किसी भी प्लांट के आइडेंटिफिकेशन, उसके नामांकलेचर, उसके क्लासिफिकेशन और उसके इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को डिस्कस करते हैं। Term systematics was given by Carolus Linnaeus. तो सिस्टमेटिक टर्म किसने दिया था? कैरोलस लीनियस ने दिया था। तो आइए हम देखते हैं सिस्टमेटिक्स की डिफिनीशन क्या होगी। Systematics include study of identification, nomenclature, classification and evolutionary relationship of plant. तो जैसा कि मैंने बताया था कि taxonomy में हम आइडेंटिफिकेशन, नामांकलेचर और क्लासिफिकेशन को देखते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि taxonomy प्लस फाइलोजेनी कहलाता है सिस्टमेटिक्स।
आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं डिफरेंट टाइप के taxonomy की। तो सबसे पहला है alpha taxonomy. The term alpha taxonomy was given by Turrill in 1938। तो अल्फा taxonomy शब्द का यूज़ किए थे ट्यूरिल ने 1938 में। It is identification and classification of plant on the basis of only morphological character. तो अल्फा taxonomy के अंतर्गत किसी भी पौधे के पहचान, उसका वर्गीकरण केवल पौधे के बाह्य आकारिकी के आधार पर किया जाता है, यानी कि मॉर्फोलॉजिकल बेस पर किया जाता है। वही हम बात करें बीटा taxonomy की, तो बीटा taxonomy भी टर्म ट्यूरिल द्वारा ही दिया गया था 1938 में। It include not only gross morphological feature but also genetical, anatomical, cytological, palynological and other character. It is also called biosystematics. तो बीटा taxonomy के अंतर्गत किसी भी पौधे के जो मार्फोलॉजी है, पूरी तरह से उनके मार्फोलॉजिकल फीचर, उनके जेनेटिकल, एनाटॉमिकल, उनकी कोशिका और उनके पैलिनोलॉजिकल और जितने भी अदर कैरेक्टर हैं सभी को स्टडी किया जाता है। इसलिए हम बीटा taxonomy को बायोसिस्टमेटिक भी कहते हैं। थर्ड है omega taxonomy based on modern experiment. तो जो ओमेगा taxonomy है वो मॉडर्न एक्सपेरिमेंट पे बेस्ड है, यानी कि आज के दौर में जितने भी एक्सपेरिमेंट होते हैं उन एक्सपेरिमेंट के आधार पर पौधों का आइडेंटिफिकेशन किया जाता है, उनका क्लासिफिकेशन किया जाता है और उनका नामांकलेचर किया जाता है। तो ये तो बात हुई ओमेगा taxonomy की। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं taxonomy से जुड़ा हुआ important topic plant nomenclature. Plant nomenclature is the system of correct naming of the plant on the basis of set principle ICBN। तो international code of botanical nomenclature के द्वारा जो प्रिंसिपल यानी कि जो नियम दिए गए हैं, जो प्रिंसिपल सेट किए गए हैं, उसके आधार पर किसी भी पौधे का एक सिस्टम से करेक्ट नेमिंग करना ही प्लांट नॉमेनक्लेचर कहलाता है। तो प्लांट नॉमेनक्लेचर की ज़रूरत क्यों पड़ी, आइए इसके बारे में जानते हैं। तो जैसे कोई प्लांट है तो उस प्लांट का नाम जो अलग-अलग प्लेस है या अलग-अलग वर्ल्ड में देश हैं वहाँ पर अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं। तो इस दिक्कत को देखते हुए, इस परेशानी को देखते हुए जो ICBN है उसने ये डिसाइड किया कि प्रत्येक पौधे का एक स्पेसिफिक नेम होगा जो कि पूरे वर्ल्ड में सेम होगा। तो इस रीज़न के कारण प्लांट को साइंटिफिक नेम देने की ज़रूरत पड़ी। तो पहले जो प्लांट के साइंटिफिक नेम होते थे वो पॉलिनोमियल्स थे, यानी कि इनके जो साइंटिफिक नेम थे कई शब्दों से मिलकर बने होते थे जिन्हें याद करना कठिन होता था। जैसे अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो बेंथम ने सबसे पहले कैरियोफाइलम के लिए एक साइंटिफिक नेम दिया और उसका साइंटिफिक नेम था कैरियोफिलम Saxatilis, Follitis, Graminis, Umbellitis, Corymbis. तो आप देख सकते हैं कि कैरियोफिलम के लिए इतना बड़ा नाम दिया गया था। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं बायोनोमियल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर की, जिसे हम द्विनाम पद्धति के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले पॉलिनोमियल नोमेनक्लेचर है, फिर उसके बाद आया बायोनोमियल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर की। तो इसे सबसे पहले गैस्पर्ड बाउहिन ने यूज़ किया था अपने बुक पाइनेक्स में। अब यहाँ पर आपके माइंड में एक कन्फ्यूज़न क्रिएट हो रहा होगा कि जो टर्म बायोनोमियल नोमेनक्लेचर है आपने पढ़ा होगा कि कैरोलस लीनियस ने दिया है, बट यहाँ पर मैंने आपको गैस्पर्ड बाउहिन बताया। तो अगर देखा जाए कि जो गैस्पर्ड बाउहिन ने थे, थे उन्होंने सबसे पहले 1622 यानी कि 1622 में जो अपनी बुक थी पाइनेक्स, इनमें बायोनोमियल नोमेनक्लेचर के बारे में बताया था। बट जो उसका फॉर्मल इंट्रोडक्शन था, यानी कि इस नेमिंग का जो फॉर्मल तरीका था जिसको सबसे पहले अडॉप्ट किया था लीनियस ने। तो यहाँ पर लीनियस की बात होती है तो हम जनरली नाम बात करते हैं लीनियस की, बट अगर देखा जाए तो देने वाले थे गैस्पर्ड बाउहिन। तो यदि हम बात करें बायोनोमियल नोमेनक्लेचर की, तो बायोनोमियल नोमेनक्लेचर में किसी भी प्लांट का जो नेमिंग होता है वो दो लैटिन वर्ड से बना होता है। फर्स्ट है जेनेरिक नेम, जिसे हम जेनेरिक एपिथेट भी कहते हैं, और ये एज ए नाउन यूज़ होता है। और दूसरा है स्पेसिफिक नेम, जिसे हम स्पेसिफिक एपिथेट भी कहते हैं, जो कि एज ए एडजेक्टिव यूज़ होता है। तो बायनोमियल नोमेनक्लेचर का जो तरीका दिया था वो दिए थे गैस्पर्ड बाउहिन ने, लेकिन सबसे ज़्यादा इसका, जैसा कि मैंने बताया था, प्रचार प्रसार और इस टेक्निक को अडॉप्ट करने वाले थे लीनियस। तो जब भी हम किसी भी प्लांट या एनिमल का बायनोमियल नोमेनक्लेचर या फिर साइंटिफिक नेम लिखते हैं तो हमेशा उसको अंडरलाइन करते हैं, और यदि वो प्रिंटेड में होता है, यानी कि बुक में अगर प्रिंट फॉर्म में होता है तो वो इटैलिक फॉर्म में या फिर बोल्ड फॉर्म में लिखा होता है। तो आप ज़रूर इस पॉइंट को नोट करिएगा कि जब भी हम किसी भी प्लांट का साइंटिफिक नेम लिखते हैं या एनिमल का साइंटिफिक नेम लिखते हैं तो उसके नीचे अंडरलाइन करते हैं, और प्रिंटेड फॉर्म में यदि साइंटिफिक नेम होता है तो वो इटैलिक यानी कि तिरछा होता है या फिर मोटे बोल्ड में लिखा होता है। तो आइए taxonomy से जुड़ा हुआ एक और टर्म देखते हैं जो कि है herbarium. Herbarium is the collection और depository of dried and preserve plant specimen which help in identification and classification of plant, that is in taxonomical studies. तो प्लांट taxonomy के लिए पौधों के जो सूखे हुए पार्ट हैं उनको कलेक्ट करना, उन्हें प्रिजर्व करना ही कहलाता है हर्बेरियम। तो हर्बेरियम के द्वारा किसी भी प्लांट के क्लासिफिकेशन, उसके आइडेंटिफिकेशन तथा उसके नामांकलेचर में सहायता मिलती है। तो हर्बेरियम टेक्निक में पौधे के जो सभी पार्ट हैं और सभी सूखे हुए पार्ट जैसे कि root, stem, leaf, flower, inflorescence और यहाँ तक कि जो यंग फ्रूट है उनको भी प्रिजर्व किया जाता है।
यदि हम बात करें हर्बेरियम सीड की साइज़ की, तो जो स्टैंडर्ड साइज़ है वो है 11.5 इंच टू 16.5 इंच, और वहीं सेंटीमीटर में देखेंगे तो 28.75 सेंटीमीटर टू 41.25 सेंटीमीटर। तो यदि हम बात करें स्पीसीज़ की, तो group of individual which are similar in their morphology and anatomy and their character are similar and they can breed. तो जो स्पीसीज़ होते हैं वो एक ही प्रकार के संरचना वाले, एनाटॉमी वाले कैरेक्टर के होते हैं और वो आपस में एक दूसरे में इनब्रीड करते हैं। वहीं हम बात करें बायोटाइप्स की, local variants of a species that is change due to natural environment. तो बायोटाइप्स उन लोकल स्पीसीज़ की वैरायटी को कहा जाता है जो कि इन्वायरमेंटल चेंजेस के कारण बनते हैं, यानी कि इन्वायरमेंटल चेंजेस के कारण जो लोकल स्पीसीज़ है उनमें जो चेंजेस आता है उसी को हम बोलते हैं बायोटाइप्स। वहीं हम बात करें इकोटाइप्स की, वेरिएशन आर जेनेटिकली फिक्स। जबकि हम बात करें इकोटाइप्स में, तो इकोटाइप्स में जो वेरिएशन होता है स्पीसीज में वो जेनेटिकली फिक्स होता है, यानी कि यह अनुवांशिक तौर पे होता है और ये इन्वायरमेंटल चेंज के कारण नहीं बनते हैं। जैसे हम बात करें यूफर्बिया हेटा की, तो यूफर्बिया हेटा के प्रोस्टेट और इरेक्ट दोनों वेराइटी पाई जाती है और ये आपस में इनब्रीड भी कर सकते हैं, बट इनमें जेनेटिकली चेंजेस रहते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि taxonomy से जुड़ा हुआ था। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में इसे शेयर करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।